ओम शांति। दो अगस्त 2022 बाबा के महावाक्य। मीठे बच्चे, पढ़ाई का स्मरण करते रहो तो कभी भी किसी बात में मूंझेंगे नहीं। सदा नशा रहे कि हम, हमें पढ़ाने वाला स्वयं निराकार भगवान है। प्रश्न, इन ज्ञान रत्नों का अविनाशी नशा किन बच्चों को रह सकता है? उत्तर, जो गरीब बच्चे हैं। गरीब बच्चे ही बाप द्वारा पद्मा पदमपति बनते हैं, वह माला में पिरो सकते हैं। साहूकार को तो अपने विनाशी धन का नशा रहता है। बाबा को इस समय करोड़पति बच्चे नहीं चाहिए। गरीब बच्चों की पाई पाई से ही स्वर्ग की स्थापना होती है, क्योंकि गरीबों को ही साहूकार बनना है। धारणा के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, क्षीर सागर में जाने के लिए एक बाप से ही सच्ची प्रीत रखनी है, एक की ही अव्यभिचारी याद में रहना है और सबको एक बाप की याद दिलानी है। सेकंड पॉइंट, विनाशी धन का नशा नहीं रखना है। ज्ञान धन के नशे से, ज्ञान धन के नशे में स्थायी रहना है। पढ़ाई से ऊंच पद पाना है। वरदान, बाप की मदद द्वारा उमंग, उत्साह और अथकपन का अनुभव करने वाले कर्मयोगी भव। कर्मयोगी बच्चों को कर्म में बाप का साथ होने के कारण एक्स्ट्रा मदद मिलती है। कोई भी काम भल कितना भी मुश्किल हो, लेकिन बाप की मदद उमंग, उत्साह, हिम्मत और अथकपन की शक्ति देने वाली है। जिस कार्य में उमंग उत्साह होता है वह सफल अवश्य होता है। बाप अपने हाथ से काम नहीं करते, लेकिन मदद देने का काम ज़रूर करते हैं। तो आप और बाप ऐसी कर्मयोगी स्थिति है तो कभी भी थकावट फील नहीं होगी। स्लोगन, मेरे में ही आकर्षण होती है, इसलिए मेरे को तेरे में परिवर्तन करो। ओम शांति।